गाइस के आप जानते हैं कि रिगेश्टान का जहाज कहा जाने वाला उट सांप भी खाता है दरसल गाइस उट को हैयाम नामी नाम की एक गंभीर बीमारी हो जाती है और इस बीमारी से आहतोने पर उट खाना पीना तक छोड़ देता है और मरते दम तक सुरियोदय से लेकर सुरियास तक बस सूरज को देखता रहता है सांप को खाने के बाद उट को जोरो की प्यास लगती है और वह काफी सारा पाने पे पी जाता है और वह फिर से खाना पीना सुरू कर देता है कई बार बीमारी की चलते उंट को साप खिलाना पड़ता है और कई बार हुआ खुद ही साप को खा लेता है इसके साप खाने का तरीका भी बिल्कुल अलग है या साप को पीछे की तरफ से खाता है और क्योंकि इस साफ निकलने के बाद उट की प्यास बढ़ती रहती है और 8 घंटों तक इसी हालत में रहने के बाद जहर के कारण उट की आँखों से आँसों का बहाव सुरू हो जाता है और रिसर्चर्स का कहना है कि ये बहुत ही जादा किमती आशू है उट के निकलते आशू उसकी आँखों के नीचे एक गठे में भर जाते हैं और समझदार लोग इसे चमड़े की थेले या सिसी में भर लेते हैं क्योंकि इन आशूं से साफ के काटे और बिच्छों के डंग क इलाज किया जाता है